हेलो दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं gyan kosh और आज हम बात करने वाले हैं
LPL 2020 के तेरहवें मुकाबले की, जो खेला जाएगा कोलंबो किंग्स और Kandy Tuskers के बीच में।
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और पास में बने बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि आपको यहाँ पर मिलती है न्यूज़ अपडेट्स, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और मैच प्रिडिक्शन वीडियोस। दोस्तों, आपको स्क्रीन पर एक व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा Prince Bhai का। मैं इनका काम काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ। ये back to back hundred percent match prediction दे रहे हैं। टॉस और मैच तो पास करा ही रहे हैं, साथ में सेशन भी पास करा रहे हैं। मैं आपको एक बात सजेस्ट करता हूं कि इनके व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लॉस में चल रहे हैं तो ये आपको फुल प्रॉफिट करा कर देंगे और अगर प्रॉफिट में है तो आपका प्रॉफिट डबल कर देंगे। ये नंबर आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे कोलंबो किंग्स की प्लेइंग इलेवन की, तो हमें ओपनिंग करते हुए दिखेंगे विकेट कीपर बल्लेबाज दिनेश चंदीमल और लायरू इवांस। नंबर तीन पर नजर आएंगे डी सिल्वा और नंबर चार पर कप्तान एंजेलो मैथ्यूज खेलते हुए दिखेंगे। बात करें मिडिल आर्डर ऑलराउंडर की तो हमें देखने को मिलेंगे धुआंधार ऑलराउंडर आंद्रे रसेल, आसान प्रियांजन और इसरू उड़ाना। बात करें बॉलिंग लाइनअप की तो इसमें मौजूद हैं धमिका प्रसाद, जेफरी वंदिरसे, कैस अहमद और दुष्मंता चमीरा। तो दोस्तों, क्या लगता है आपको, कोलंबो किंग्स की टीम ये मुकाबला जीत पाएगी?
अब अगर बात करें Kandy Tuskers की प्लेइंग इलेवन की तो हमें देखने को मिलेंगे रहमानुल्लाह गुरबाज और उनका साथ देने के लिए क्रीज पर मौजूद होंगे विकेट कीपर कप्तान कुशाल परेरा। नंबर तीन पर नजर आएंगे कुशाल मेंडिस और नंबर चार पर ब्रेंडन टेलर खेलते हुए दिखेंगे। बात करें मिडिल आर्डर ऑलराउंडर की तो हमें देखने को मिलेंगे कामिंदु मेंडिस, असेला गुणरत्ने और प्रसन्ना। बात करें बॉलिंग लाइनअप की तो इसमें मौजूद हैं दिलरुवान परेरा, नवीन उल हक, नुवान प्रदीप और मुनाफ पटेल। बात करें अगर ग्राउंड रिपोर्ट की तो ये मैच भी Mahinda Rajapaksa international cricket stadium में खेला जाएगा, जहां की पिच में बैट्समैनों के लिए काफ़ी मदद है, वहीं स्विंग बॉलिंग को भी काफ़ी मदद मिलती है।
तो हमने बात की दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन की और ग्राउंड रिपोर्ट की। अब वक्त है हमारी प्रिडिक्शन का। तो हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग इस मुकाबले में कोलंबो किंग्स की टीम जीत हासिल करेगी। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल gyan kosh और पास में बने बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, जिससे कि आप एक भी अपडेट मिस ना कर पाएँ।